अप्रेयल के मुहिने लगने वाला है साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहन साल 2023 में कुल 4 ग्रहन रहेंगे जिसमें से 2 सूर्य और 2 चंद्र ग्रहन होंगे 20 अप्रेयल कुल लगेगा साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहन लेकिन सूर्य ग्रहन होता क्या है? जब चंद्रमा प्रित्वी और सूरे के बीच से गुजरता है जिससे प्रित्वी का कुछ हिस्सा छिप जाता है उसे सूरे गरहन कहते हैं सूरे गरहन का समय सुभा 7 बच कर 4 मिनट से दोपहर 12 बच कर 29 मिनट तक रहेगा अलागि ये सूरे ग्रहन बारत में दीखा नहीं जाएगा लेकिन कुछ चुनिंदा राश्यों पर इसका प्रभाव हो सकता है इसलिए जरुत के हिसाब से अपना ख्याल पहले ही रखे और ऐसी और अप्रेट्स के लिए जुड़े रहें लिए देना लाइव नूस के साथ अपरेल के मुहिने लगने वाला है साल 2023 का पहला सूरे ग्रहन साल 2023 में कुल 4 ग्रहन रहेंगे जिसमें से 2 सूरे और 2 चंद्र ग्रहन होंगे 20 अपरेल को लगेगा साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहन लेकिन सूर्य ग्रहन होता क्या है जब चंद्रमा पृत्वी और सूर्य के बीच से गुजरता है जिससे पृत्वी का कुछ हिस्सा छिप जाता है उसे सूर्य ग्रहन कहते है सूर्ग रहन का समय सुबा 7 बच कर 4 मिनट से दोपहर 12 बच कर 29 मिनट तक रहेगा हलागि ये सूर्ग रहन बारत में दीखा नहीं जाएगा लेकिन कुछ चुनिंदा राश्यों पर इसका प्रभाव हो सकता है इसलिए जरुत के हिसाब से अपना खयाल पहले ही रखे और ऐसी और अप्रेट्स के लिए जुड़े रहें लिए देना लाइव नूस के साथ